आलिया भट स्पाई यूनिवर्स से बॉलिवड इंडस्ट्री और बॉक्स ओफिस पर बवाल काटनी वाली है क्योंकि आलिया को वायरफ पहली बार फीमेल स्पाई के तौर पर स्पाई यूनिवर्स में इंटिट्यूस करनी वाला है जब से ये खबर आई है तब से पूरी इ इंडस्ट्री और आलिया की फैंस खासा एक्साइटेड हो रखे हैं अब इस फिल्म से जुड़ी बड़ी जानकारी सामने आई हैं बताय जा रहा है कि अपनी स्पाई यूनिवर्स के लिए आक्ट्रिस दो महीने की लंबी ट्वेनिंग लेने वाली है इस दौरान वो सब्सक्राइटेशס के साथ आक्षन के लिए खुद को तयार करेंगी इस ट्रेइनिंग के बाद अक्ट्रिस ने शूटिंग के लिए 이죠 अर्विदेशिम करेंगी जो भारत और वदेशी शिव रिवेल करने वाले हैं तरसल प्रोडक्शन हाउस इस साल के आखिर तक इस एक्शन फिल्म को पूरा करने का प्लान बना रहा है बतादे कि इस फिल्म के साथ एक्टरस अपने प्रोडक्शन हाउस में बन रही फिल्म जिक्रा का भी प्रोमोशन करने वाली है जो सितंबर में रिलीस हो रही है इस साल के अंति तक अक्ट्रिस जिग्रा के रिलीस से और याश्राज बैनर की स्पाई यूनिवर्स की शुटिंग से फ्री हो जाएंगी वही रिपोर्ट की माने तो अकले साल जनवरी से अक्ट्रिस अंजलीला भनसाली की फिल्म लव इंड वार की शुटिंग शुरू कर देंगी तो आलिया भट का ये पूरा साल उनकी फिल्मों की शुटिंग में बिजी रहने वाला है अब देखना होगा कि आलिया भट की इस फिल्म में बॉबी देवल को किस तरह से इंटिड्यूस किया जाता है और दोनों के बीच ये दुश्मनी कैसे दिखाई जाती है वही घबरे तो ये भी आ रही है कि इस फिल्म में शारु खान का कैम्यो रोल भी हो सकता है आप लोग कितने साथ एक्साइटेड हैं आलिया भट की इस से फिल्म स्पाय फिल्म के लिए कॉमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल भी ना पुलिएगा बॉलिवूड की लेटेस्ट न्यूस, गॉसिप, फिल्म रिव्यूस, सॉंग रिव्यूस के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलिवूड को और येस, डोंट फोगेट तो प्रेस्ट बेल इकन ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई इंफोमेशन आप बिल्कुल भी मिसना कर पाएं